इन दे प्रिविएस क्लास वी हाव डिस्कुस्ट अबॉट ट्रांस्पिरेशन ट्रांस्पिरेशन में ये जो मुव्मेंट आफ वाटर थू ए लीफ ये वाला मेकानिजम हम लोग ने कवर किया था और लीफ में पेज नंबर 59 मैं स्क्रीन इस शेर नौ is yes sir page number 59 so page number 59 में हमने mechanism जेख़ा how the water is moving in the leaf ok so what are the different types of cells are there spaces structures are there in the leaf transfer section कौन बताएंगे हरशित आप बताओगे क्या सर लीव के स्ट्रक्चर में क्या क्या टाइप के सेल्स हमने देखा तो जाते हैं आउटर मुस्ट लेयर जो है वह कुटिकल कुटिकल इस दा ओटरमोस्ट लेयर गचलेव उसके नीचे है अपर epidermis बीच मैं मिसोफिल टिश्यू है मिसोफिल टिश्यू में दो टाइप है पैलिशेड मीसोफिल spongy mysofill and the lower one we have the lower epidermis शबसे ज्यादा स्टोमाटा लीफ में कहां होता है उसके उपरी सता में that is in the ventral surface or down that is the dorsal surface I think you should be able to answer quickly प्रनेंद प्रनेंद प्रनें आप बताईए कि लीफ में जो है leaf का जो डॉर्सल surface है डॉर्सल surface यानि अपर पार्ट अफ़ लोवर पार्ट अफ़ लीफ तो डॉर्सल में ज्यादा स्टमाटा है कि वेंटर्ल में ज्यादा स्टमाटा है कि दॉर्सल में ज्यादा स्टमाटा है bvr proving that using the what kind of paper that is the experiment किस टाइब का पेपर केमिकल हमने उसकिया यूज अठाइब क्लोड यूज किया ने विख साथ स्पेसिटेक लिखा ए लिखा ए राय कोबाल्ट व्राइट टेपर रॉम्म्म मतलब वेट कोबाल्ट व्राइट विखता है हा आपको क्या लगता है क्या यूद करना ची यह ड्राई की वेट यहां पर वही है कोबल्ट क्लोराइड जो है when it is absorbing the water or moisture it will turn from the blue color to the pink color okay that is a simple okay water of hydration that kind of reaction okay next step stomatal regulation of transpiration आपको पता है कि stomata जो है वो opening किस के कारण बन रहा है यह जो structure है हमने इसके पहले भी देखा यह किस cells के द्वारा क्या यह अपने में permanent pore है या किसी के structure के कारण यह बन रहा है कि मेरा कोश्चन क्लियर है आपको चले रिपीट कर दीजे ना देखिए स्टोमाटा स्टोमाटा क्या एक पर्मनेंट पोर या होल है यह किसी और दूसरे structure के कारण बनता है किस टाइप के cell के द्वारा यह बनता है तो यह जो regulation of transpiration है स्टोमाटल regulation of transpiration है तर आज का लेक्षे रिकॉड कर रहें क्या है तो यह कैसे हो रहा है जो गाड़ सेल्स हैं यानि the kidney shaped cells that are there in the leaf leaf में कुछ kidney shaped cells है यह वाला kidney shaped cells हो गया जो को हम लोग बोल रहे हैं guard cells और इसके बीच में यह जो पोर बना यह जो ओपनिंग बना वो हो गया स्टोमाटा विन्द गाड़ सेल्स आर तरजीड दस्टोमाटा विल बी ओपन और क्लोस तो जब गाड़ सेल्स हो जाएगा सर तब फुल जाएगा ओपन हो गाड़ सेल्स हो जाएगा यानि पानी इसके अंदर गया तब क्या होता है यह वाला जो एरिया है ड़ने के कारण उसमें कर्व आजाता है यहрашूर अर्स करम जाएंगा, और इसना पानी बाहर निकलता है गाड़ से, अंदर ये तब guard cells flaccid हो जाएंगे, ये वाला कर्ब ठीक से नहीं बनेगा, ये इस तरीके से sagging टाइप का हो जाएगा, ये pore लगभग बंद हो जाएगा, तो stomata close position में बन जाता है, तो how you are able to regulate the opening and closing of stomata, by regulating the guard cells, guard cells को अगर आप turgid और flaccid इस condition को आप maintain कर पाओगे, उससे आप उसका opening and closing कर सकते हैं, तो जब बहुत ही गरम दिन है, midday का time है, तो क्या होगा, पानी का loss जादा होगा की कम होगा, sir, transpiration जादा हो रहा है, इसका मतलब stomata खुला हुआ है, वैससे transpiration हो रहा है, तो there are also some plants in the midday, यह जो है wilt हो जाता है, wilt, यह शब्द आपको बार-बार repeat होगा, इसलिए इसको शब्द को समझ जाए, wilt का क्या मतलब होता है? मुर्जा जाना, sir, मुर्जा जाना, मुर्जा जाना, मुर्जा जाना, पौधा मुर्जा गया, अंग्रेजी में बोलिए, the plant is wilted, तो, विर्टेड, जो है leaf, जब मुर्जा जाता है, midday में, और शाम होते होते, फिप्टिस हो जाता है, यह चीज हम लोग जेखते हैं, बालसम, बालसम पौधा, बालसम पौधा क्या हुआ, बडा रंग रंगा अलग अलग सूल आता है, इसमें, क्यानदा बालसम, आप समझ जोगल पे सर्च के तो आयाद हमें दी, ज्यादा तो वाटर लॉस्ट ज्यादा हो रहा है जिसके कारण शेल्स आर बिकमी फ्लाइट एंड लीज भी मुर्जाया हुआ पूजिसन में आजाता है सर मेरे पास साज है टैश्मी फ्लाइट वो स्या में मुर्जा जाता है अपने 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 आप नेक्स जो है सब्सक्राइबातो है। Qutical पहले भी देखा it is a waxy layer, ok, इसप्रक्रच्चर अपट आप देखा अथे अधी लेखा Outer most waxy layer that is a creged by the epidermis on the two surfaces of the leaf Even the upper surface, even the lower surface But the thickness of the cuticle from plant to plant will differ and also generally the upper thickness और पड़ा ज्यादा रता है compared to the leuce करने के लिए आपको लगेगा कि बड़ा चमताया हुआ तो अक्तर क्या करते हैं कंपनिया जो की मतलब आपल को जो है बहुत समय तक शोर करने के लिए तैराफिल यानि वैक्स है वैक्स में जिगों की मिशाल रहता है तो अब वो जो सेव है वो बाहर के साथ कोई गयास एक्षिंग नहीं कर पा रहा है तो इससे क्या हो रहा है कि अंदर में जो उसका रिस्पिरेटरी प्रोसेस है वो पहुत कम हो जाता है और एक पर्टिक्लर गैस होता है इतनी गैस विए भनता है यो को बनता है जो के सुट रइडान ही प्रोसेटरी नहीं हो पाए आप रहा है तो यह सब ताई क्या हो रहा है कि फ्रोटेक्शन और generally the desert plants, the cactus and all of these, आप देखिए कितना रहता है उसका जो है सर के, क्यों ऐसा हूँ चिखना है, और वही आप देखिए जो राइस प्लांट है, या रोज प्लांट है, उसके पत्ता उसका आपको चिखना नहीं मिलेगा। सर यह जो पौदा होता है कच्चु का पत्ता सर उसे पानी जमता नहीं है, वो भी पुरा चिखना होता है। तो आप देखिए जैक प्रूथ है, वो बहुत सारे है, बहुत सारे प्लांट है, आप जहां पर भी देखो गया ना बहुत अच्छा चमग रहा है, इसके ओपर वैक्सी को तो यह क्या कर रहा है कि ट्रांस्पिरेशन को कंट्रोल करता है। सार, स््टेंज में सिर्श से बोल दिडीएगा शार, आवार स्ट पास्द प्लेंग रहा है। यह पुस्चिन प्रीएगजम में इपबर आया था। तो फिर से बोल दीजेगा सार आवाज से बस गिया था आपको को' जो बहुत आंशर किये बस दो होगी दो होगी अरटाउंट्थ अंजर थ्टो अंजिजेग सब्सक्रीशन करके आंशर सथूर है कि अंजा क्या है प्याजिया क्या है डूरी तो पूरी राम खता खतम हो गाई और जो है ना इसी बेसिक कोस्टेन पर आजमें आज में वोर कॉंफिटेंस की रहता है बच्चें के शेकिते हैं च्या करते हैं यहां पर स्वस्टा जब सुछा जाये तो इसमें आप दोलोगें नमबर वन एक्षेंज गासिट, चरबन दाइज से साइड, और शिंट छेंड राट्ग है गांध। तो दो function है, half half mark देने के लिए, आपको नहीं पुछेगा उसमें की location बताओ, लेकिन बच्का क्या किया, और मुझे पता है, location पहले लिख ही है, और एक सो बस लिख ही है, और एक सो बस लिख ही है, तो और confidence है, ज्यान देंगे यहाँ पे exchange of gases भी है, इसमें carbon dioxide नौर्च रिखन तो दो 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 द इसके पहली मैनने आपको बताया है , आजर आपको ही इसके शमाहतल है यहां पहली है इसके आपको , मैंने आपको बताया लेकिन ये दोनों के बीश में फर्क बहुत जादा है इसमें कोई डाउस सब्सक्राइब लेकि लेंकी सेल्फ में कोई जाड शेल्फ नहीं है तो वही तर डाउस पैसर जब आप दोले कि ये हमेशा खुला रहता है तो सब्सक्राइब रेट और ट्रांस्पिरेशन को ज़्यादा होना चाहिए ना इस्सान पर जय्यादा संल्हाइफ रही है और स्टयमें कैसा रिजन है जहां पर जो धुक्त कमपड़ परता है इसलिह इसलिह पौधा को जयादा मिस्तान नहीं है और जूसरा राशा सब्सक्राइब प्पाइन प्टी मून मात प्रॉंत वे बड़ा पत्ना स्ट्वर है ने है। इंद्वरी लैज़े हैं। और लंबर आप शुमाटा बहुत जादा है। थावजेंट इसेट पर स्ट्वर स्ट्वर में। तो ऐसे केस में क्या हो रहा हैं। शुमाट्न ट्रांस्पिरेशन के बहुत जादा हो। लेंटी किला ट्रांस्ट्रेशन हमेशाद खुला होने के बावजी इसका स्ट्रक्ट्टर रहता है उरी चैन का वाला एरिया में है और इसका शनलाइट का पूशिशन ऊपर से नीशे आ रहा है और लेंटी चल तो अरिजन्टल डायेक्शन में जा रहा है एर फ्लो है डस है मैंने यह सब आपकोशस पहले इस लाज में बताया क्यों जादा स्ट्रक्ट्ट्टा नीचे की सरफ है उपर की परस परस्टे संपरिय द्याइक आप आप डाया जाए स्ट्रक्ट्टा वाल्स्ट्रक्ट्स अंस्ट तो अस चैनल के आट दो उस इसट्ट्रक आप राक्सी लेयर बता है जो आतन के उपर क्रेट हो जाता है सर वो नीफ के उपर सर मतलब नीफ के उपर वो राक्सी लेयर बनता कैसे के साथ को लोगानो के सकते आप डेखłों कि हर्म नीफ कर meditate है है तो इसका और ज्यादा is एसका स्पच 디सक्ष्र में इसका कारद वे रही सब्सक्र थी पॉलिदी आशीद करता चाने ट्यक्स ध्वक्स, व्यद्वक्स generate युद्धे वीक्स phone दे माँ करह देद लेगे वसके नैच्वरल devenir useful तरह कहा चलिक प्रेकर्चिन के पेशित आप पेशने etmek चलिक देमते हैं जुर्फेख canavra प्रेकरी aż मुठेशी स्वें प्रेक्षितो थैसे वादम सुट्धोपरां अब छान durableÓ आप्टेश इस तेंप्रेशर पर वो लिक्षिद हो जाएगा तो दबाईयों में जब हम लोग भीश करते हैं वह जो आइंटमेंट आज कल तो भाई याव भी दी राक्स इसना नहीं जो आज कल तो पारफिन ही डालते हो आप कमपोजिशन में पढ़ा करो सभी कभी दवायां वगरा आप देखे उचिए सभी पढ़ा करो देखें इसना आप छली नेच चली नेच बहुत इंकोर्टेंट है यह हमने पहले भी बताया यह यह वाली चाप्तर से कीशन वाला क्योश्टन एक जरूर आता है तो बताएए इसमे क्या सीचन पानाकि यह पेज नमबर 6 की प्रोग्रिस के के आज्में को लाना चार्ट जरूंगे लग मैं वार पतयु जैल वर वे सब्सक्राण आख पर दाख लाव अगा मी सूफ जैल्स लिए और एफ एइस एड़ हिस्ट नश्राण ओर एंड गार मीफिस्ट्राण एर रख व्टाण ठाम मीफिस्ट्टॉ जैल व्टी यूपिस्ट्टॉ यह आपका जो यह आपको क्या लगता है आपको क्या लगता है आंकर करेक्ट है क्या प्रींज बताओ आपको क्या इसलिए इसलिए क्या लगता हुए इसलिए कर लगता है। इसलिए डिशेशर क्या इसलिए है लिगता है है स्वीन से तूप्रणी ने जाएगा या जाहिलं से नी को सिर्फ van जाइलम के बाद होगा जिस स्वाइलम के बाद होगा जैए सर्थ जाइलम के बाद होगा जिस यह सर्थ क्युकि पाँजी मिजड़ों के बिसमे तो बहुत सारा इंटर सेल्ड़ी माम है। पिले तो स्कुन्जी मों मैं सा अदर इंटर सेल्यूलिर सेल्ड़ों के बाच बिसमे बतलते बाते। इस पतला फिल्म आफ वाटर आपका नीचो फिल्म के शेल वाल के बन रहा है यह इस इंटर्फिल्डार स्पेस में इवापरेट होके जहां जमा हो जाएगा सब इस कमाटनी स्पेस में जमा हो जाएगा सब इस ओमाटनी स्पेस से यह जो वाटर वेपर हैं कमाटनी आधवरा एव फिल्म के बने olması कि और स्पेसदिध के धरी स्पर्वाब,प्योट वोटर वेपर में। yes sir yes sir yes sir तो ट्राइ करें समय लगाईए दिमाग लगाईए क्या डिसीजन हो रहा है राहा प्राइस्पिरेशन में डिसीजन होता है आसर होता है क्या प्राइस्पिरेशन करने अधरिशन में डिसीजन बता है में टो आटाइस्पिरेशन में डिसीजन बताया आटा याद बताया सर लोर कॉंसेंट्रेशन से बाइर कॉंसेंट्रेशन मैंना दिफ्यों जोना मैंना दिफ्यों जोना प्रेशन युष झाल सिर्ण युष युष पानी के बाद पूरे पानी में घुल जाता है तो हाई चॉन्सेंट्रेशन पूरे पानी में घुल जाता है अगर बत्ती आपने जलाया अगर बत्ती जब जलाते है तो इसमें से धुवा निकला तो धुवा डिफ्यूज हो रहा है तो अब आपसी कन्फूजन नहीं होना को है तो अगर इस मने बोला पानी न लामत अचैनल ने मौल जाता है पानी का कॉंसेंट्रेशन लीट के अंदर ज्यादा है कि अट्मॉस्टेर में ज्यादा है पानी के नीचे से पानी लेकर अचा रही है अट्मॉस्टेर में गाम है पानी की अट्मॉस्ट करुफ करना है विभी में आजो रिछ का तो अट्मॉस्टेर में वो भाए चला जा लूर शुट्रेशन की तरफ एफ्लिजे eben यानि लीफ जिन्दा होना चाहिए वो अपने पेरेंट प्लांट के साथ अटाच्ट होना चाहिए ऐसा चिन्दा होना चाहिए यह खाले जिए छाहिए छाहिए शुचिन्दा कासे शर्ट में प्याद टाच्ट कोर सु क्यों प्रिया तो सो सी सरोगें आसर रुपर्शन कोले पिए पर समझा जीए ना पढ़ाख फिए प्रिया तो परिया प्रिया है In any experiment to demonstrate transpiration, the leaf must remain attached to its parent's plant. Why is it this so? सब बोल्डाइक ऐसा एक्सपेरिमेंट बताने सर जिसमें सर ये पता चल रहा है कि transpiration हो रहा है और condition जो उसके लिए जरूरी है वो लीफ जोई अपने parent plant प्लांट से हटा देखे हैं अगर हम leaf को parent plant से हटा देखे हैं और ये transpiration वाला experiment करते हैं कोबाल्ड ख्लोराइड का पेपर उसमें लगा के तो आपको लगता है कि experiment सस्के रिजल्ट देगा पैरेंट प्लांट कोई हटा देखे तो फिर सर वहाँ पर ekst exploration स सब्लीफ हटा रहे तो सारा प्लांट यह थो आट गया ना सर हट सब्सक्रांट जोच नहीं सुर्स प्रक्राशु 24न चालिश्ट सार प्लांट नहीं सार तो बाके रहेगा नहीं सर्चिया हगा पानी आने जाने का सर्किट तूट जाएगा इसलिए प्राइशन नहीं होगा अगर उस टूटे वे लीफ को तर पानी के अंदर डाल देते तो उस ट्रांस्पिरेशन हो जाएगा चिवाना है पानी नहीं सर इसने बोला तो नहीं ए सर रोस लाड़ तो भी तोड तर पानी बोला तो ल कर दो खिला होगा दो खाता मिली रोज तोड के पानी जाल दो फिला होगा इस पानी में डाल दो ऐसे prepared cya za ay confusion 3D आप जो है इसकी सथित कात रहे का सर आंसर नम दीया था सर सर यह सर करकिट वाला बात सर अमको वहां पर डाउट कर गया नशर अगर लीफ को वापस पानी में डाल देंगे तब तो सर कैरी होई जाएगा अच्छा हार सर पेर सर ने एंग फिर सर्किट कट गया तो हमारे लिए चाहिए की सर्किट भी बना रहा है और पेपर भी कहीं जी ला नहीं है तो जब हम लोग इसको सिटैच कर देंगे तो जो जाइलम का जो संतिनुवस फ्लो है पानी का यो सटी आएगा जाएगा हाएगा है तो जाएगा पी जाट मुर्स ऩर फ्लो के मुर्शए कर देंगे मुर्ण ज्य आप ला आ ले सुछ हैँ प्राइज मतल्य बहुआ है इंब टर्फिरीयशंते है जिसटूर कहीं प्रेट बढ़ जाएगा अब गजर्युआ बढ़ जाएगा इंब रीक्ली प्रेश्णल आओ अब टर्फिरीयशंते है आई सर यूमेडिटी पर भी अविडिपैंड परता है जै है जी अङ्यूरे आजए उटेश्ड के अठाइए प्रॉप्रेश्ड के डॉपरेटने द्रभानने प्रॉप्रेश्टर जादा रहेगा दो पाने आराम से आपरेश्ड अख़क अजा टीड दरबोगेटने द्रॉप्रेश्ड उच्छ आए अगर बाहर भूप नहीं है नहीं चुप नहीं सुझ रहा है तो फ़ंशे में जिखालो velocity of wind जिसमें भी पानी का एक ऑपरेशन बढ़ना होगा झीज लाज़ित नेचे घीमिजीटी अगर बाहर में हिमिजीटी यानि मॉइस्चर यानि पानी का कंटेंट इसकत होगा कि प्लांट के अंदर भी हाई वाटर है बाहर में भी हाई वाटर है ऐसे लिए इसी जिनका रेट कम हो जाएगा यह इनवर्सली प्रपोर्श्मेंट कार्बन डियाउस्पाइगा कि इम का लेवल एधी प्लांट कि आरेकोड़ आया आच कि अयि कंझत का बेकल्या डरक्रेम प्लेकर कर्षार्ट है थे प्लेइंट अ खेर्टोंच नरिशिंता गया इन। नष्ट वितक्तों हरै अशोर्ट सब्सक्राइब तो सर्भाटा क्लेश्ट च्लेश्ट बेला रहा है सब्सक्राइब कर सक्राइब न यह पबने है प्लांट इश्चिट से इन्दर कार्बन डायक्साइड था एक्टमेव शुलसे आ। 2.0, 0.03, 0.03% यादा carbon dioxide हे गया तो चोमाटा इस्थ निए है यह इतना सीदह इस्थिखान साथ नहीं है इसमें बहुते हम भी पेश्क रहे है आपसे सीदह इस्थिखान से कुखेनी बहुते है इस यह ए, complex bicemmation but you can understand this much and increasing the carbon dioxide level the water is going to dissolve in water this carbon dioxide is going to dissolve in water to produce what carbon dioxide dissolves in water so you what Mr. Carbonic Acid so carbonic acid it will dissociate to produce bicarbonate ion and hexylose ion question that proton will affect the guard cell's pumping action it will affect the toxicity of the guard cell both problems so you don't know indirection is aggregation how much you are but how much carbon dioxide which is in France which is in France certain we add means atmospheric pressure atmosphere atmospheric pressure they got not magnetic propulsion magnetic litigation atmospheric pressure Kinda इसके ज़िए समझेंगें, इसके है एक इंटरेसिन पॉइंट है, फौधे जो की समतल जमीन में यहां पे ग्रो कर रहे हैं, और जिस पहाडों पर इतने ज्यादा आप पर आई आइसिटीड पर जाओगे, क्या होगा प्रेशर से, इंटरीस होगा? से दिक्रीब होगा, से दिक्रीब होगा? कि अउप्सिजन का लेवल डिक्रीज होते जाता है जितना हाई अल्टिटूड में बूजाते हैं क्यों कि आउप्सिजन से हैवी गयास है और वो नीचे वाले लेयर में रहता है एक दा तो चैनल रहा है जब हम लोग हाई आल्टीटूड में जा रहा है परत है वहाँ पतला होता जाता है बोलते है न, हम लग बहुत उपर गए जदार नाथ बढदी नाथ गुंने गए और वहाँ हवाँ पतला होता है यहा लोग बोलते है, तो क्या हो रहा है कि अध्मास्थरिक प्रेशर कम होने के कारण यो गैसे हैं इलोल वीर्ट अश र्वाइब देड शर्यषर अगर मेंश़ बंटन राय मंुझे संह से अप्लेट अपने के लिए ऊप कि ग्रत्वाइब च्रत्व के लिए गला कसम नहीं है यहां पर आप क्या करोगे पिखले साल आपने ग्यास के बारे में पड़ा था सर एत्मॉस्टरिक प्रेशयर डिक्रीज होगा मतब जब हवा परद कम रहेगा तो आप्रेशंट का रेट बढ जाएगा इरापोरेशन अफ वाटर ऑटर वन एत्मॉस्टरिक प्रेशर में यानि नार्मल में यह पानी इवापोरेट हो रहा है समझ ए बॉयल कर रहे हैं आप पानी को वाइल स्वाइलिक आफ गातर प्रेस्ज के इ Hagman आप वंपर गये हैं आउप करह 14 आचे शेलिक ट्रसलाइव इद आफ्ट करिक्षार के अगवारे एक सेंज होगा सर बॉइलिंग पॉइंट ओफ वाटर सर एड्मोर्पिरिक प्रेशर पेडिमेंट सरता है यहाँ पर जयमीन पर हम लोग चावल पकाते हैं पहाड के ऊपर जाके चावल पकाते हैं किसा देर लगता है हाँ आपार खाना पाना है आड न अजन इने इस फेंद हैं और इसका कि अग्याना थे इसे जादा दो इसके जिए जादा लेक्ड़ आपे जर्च प्रेटर भी सेजित हैं अभी इस इस एस अच्परिड आपको निया जाएंगे जै जाएंगे आपको समझमा आखा है चलिए, तो यह चारदा, six factors that affect the transpiration, one is the intensity of sunlight, temperature, velocity of the wind, humidity, यहाँ पर three आपके inverse proportional में है, और three आपके direct proportional में है, यह जो three direct proportional में है, मुझे नहीं लगता कोई बच्चा इसमें जल्पी करेंगा, intensity of sunlight, temperature, velocity of the wind, humidity में भी मुझे उनीच बहुत कम है, यह दो है, इसके लिए आप सिप दिमाग लगाओ, कैसे याद रखते हैं, तर इसका explanation है मांगता है, एक्दाम में, आपको यह बताया जाएगा, कि यह condition है, इसमें ट्रांस्पिरेशन बेचना क्या होता, क्या होता है, इसके लिए दोनों आपको अपना जो कहानी बनाओ, तो कि यह लंबा लंबा explanation, जो possibility मैं रे दिया अभी, लेकिन अल्यसिसरी topic के भटक के समय हमने बरबाद में कर सकते है, इसमें बनाओगे, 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 इसमें अब हम लिए अधर्नल साथ यानि फोधे का अपना इस फास्टर है इस हो इस अधर्टन करेगा तो अधर्टेसट इस एडेप्स्टर है इस एक्सटर्टेस्ट इडियों करेगा इसमें आपको या तो फीचर दे दिया जाएगा थिक पूटिकल रडूच एड़न नेरो लीफ फ्योर स्वाटा और ब्रादलीफ या इसे करके दे दिया इसमें की एक ardman आउट थाएगा यह वाला पाट खटम करने से हैं जनली इक पॉइंट है यह वाला पाट खटम करने से हैं जनली इक पॉइंट मैंने नोटिस किया है कि आप लोगों को आंसर को आ रहा है यह वाला है यह वाला है यह वाला पॉइंट यह वाला पाट ख्रूपर खाइड रहा है करते हैं इसले जब मैं प्राइटर करूँगा उध्टा कर यह पिजिए नितर प्राइट, जोगनों। अपना जो है आपको डीजिव और रखते हैं कर्शेए बसक्त अब हम भी अपना 2nd screen on नहीं रखते हम बसका नेच्टी क्लास आपको इस उतीक क्लास क्लास हम सेटेंगा राल राये हैं डीजिदेंगा बीजिदेंगा अपको बाइलोजी क्लास में तर करवाई या ना करवाई सरक्यमेस्ती में जरूर करवाईए गाँ समय दसका सुभा होगा ना सरका सुभा क्लास तो जूमार मार्णिंग 6.45 बीचलेक्टिक लाफ़ा और देखे रूटीन रखे और ज़जबा रखे और चान्पिटेंस रखे इसका गुलाम परुपना जाए, पढ़ाय देखे, विरेख्टे और भ्यां देखे, एकर देखे, अशर्टाइज देखे, टेंचे के वीधिये, अलौन देखे दूबा हुआ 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 है तो क्या हो रहा है यह जो भालों के जाड़ से जूबा हुआ हुआ है है ना खीड की खुला हुआ है जाली नहीं लगा हुआ है जर्मी का दिन है आप ठोर हो जाली जब तक नहीं लगा हुआ है वेंटिलेशन स्थीट है दिशीजन हो रहा है हल्का ठंडा आवा कहीं से आया तो आराम से आप से रूम में दुआ आपने क्या किया मच्छड बहुत ज्यादा जाली लगा दिया आपने वो भी सही पीन होते होते हैं उसमें डस्ट पकड़ा अब क्या हो रहा है रेत आफ डिशीजन घटेगा कि नहीं घटेगा अब कि यहां पर ये सब जो है जैसे कि हम लोग पाई बार देखें बहुत सारे मीशने आप अब्स परोगें पड़ा मैंची किनिशा आता है इस आपने जालाइक प्लडा मैंची किनिशा आता है तो इसमें रूप है इसमें लाटी है तो ये क्या कर रहा है कि तो माटा को कि एक सब्सक्राइब साद देखे हैं प्लांट जो प्लांट अलड़ी बहुत से द्राईं हॉद यादा हो रहा है इसको कम करने के नीज तोमाटा वो तम रखेगा, न्यारो लीज जो इस ब्रॉड है, इसमें डेसलेटली मोर नंबर आप तोमाटा इंदी देर, मोर ट्रांस्पिरेशन इंदी देर, लेकिन जब लीज न्यारो हो जाता है, तो क्या हो रहा है, लीज ये ज़िए मिज दिन है, प्रक्राइब लेकिन जब देखेगा गुल रहा है, तो आप देखोगे कि इस ताइप का न्यारो रहता है उसका फटा, इस न्यारो लीज ने आप क्या अबजर करोगे, एक अगल होता है, तो पुरा एगदा फ्लाट चिप्ता हुआ नहीं रहता है, आप अबजर करोगे, जाएगा कि ऐसे एक V-shape में आता है, बीच में वेइन जाएगा और यह जो आपका जो ग्रीन वाला जो एरिया है वो V-shape में ऐसे निकलता है तो इसमें क्या होता है कि एक टाइप का अनीवन सनलाइट इसे उपर पड़ेगा एक जैसा डायरेक्ट सनलाइट में पड़ेगा तो इसे भी आपका रिक ट्रांस्परेशन सन्ट्रोल इसे भी आपका रिक ट्रांस्परेशन शन्ट्रोल इसे भी हो गया नेरो लीड़ेगा Reduce the exposed surfaces Reduce the exposed surfaces ज्यादा तर आप इसको देखोगे ferns में ferns यानि आप समझे रहो न साजाने के लिए बहुत जूज होता है ferns बज़र लीव के नीचे वाले साइड में ब्राउन ब्राउन करके spots रहते हैं बहुत सारे वो एक हुआ ने तो और भी बहुत सारे लीव हैं वो खोड़ा तरल्ड यानि मुड़े हुए रहेंगे rolled up रहेंगे, folded रहेंगे इसके द्वारा भी वो reduce करते हैं अपने evaporation को next, loss of leaves whenever there is such kind of situation simply it will lose the leaves and the leaves will become almost like thorn like the cactus Sir, Sammi का पौदा बोलते हैं Shani का पौदा में भी होता है Shani का पौदा में होता है पौदा पौदा या है कि अपना पौदा बप्सक्तों कि अज़ा गा उत्यवंगे पौदा पौदा रहेंगे